अपने ब्रेकप के बाद एक लटकी होमटाउन में आकर लाइफगार्ड का चौप करती है वहाँ पर एक स्कूल के लटके से उसका अफेर हो गया था अब क्या ये अफेर उस लटके के लाइफ को डिश्ट्राइ करेगा या एक न्यू डारेक्शन देगा ये हम आज के हमारी मुवी दे लाइफगार्ड ये 2013 की एक होलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दिजेगा अब बिना किसी तरीके एक्स्प्लिशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में क्यारेक्टर ली को उसके बॉफरेंड के साथ देख सकते है उसे छोड़ कर कुछ दिनों के लिए घर जा रहा था उसका बॉफरेंड इंडिया ने तो इंडिया जा रहा था ली हमारी एक जनरलिस्ट है और ली का बावर ने उसका बॉस भी था एक जगा पर छोटे से टाइगर की डेथ हो गई थी वही पर वो इन्वेस्टिकेशन करने के ले गई किसी आदमी ने एक छोटे से टाइगर को ऐस पेट घर में बंद करकर रखा था उस बेबी ने वहाँ से निकलने के बहुत कोशिश की पर वो निकल नी पाया फाइनलि उसकी वही पर डेथ हो गए ये स्टोरी सुनने के बाद ली को बहुत ही बुरा लगता है ये सिनारियो उसके लाइब से पैरलल है उसे आज कल अपनी लाइब में स्टक लग रहा है वो निकलने के बहुत कोशिश कहती है पर निकल नी पाय रही जब उसका बाइफरेंड वापस आया तो एक दिन उसकी बात उसने सुनी उसे पता चला कि वो अल्रेडी इंडिया में एंगेज़्ट है यही रिजन था कि वो अपने कलीक से हमेशे उसके रिलेशन्शिप के बार में जूट कहता था ली के बारे में किसी को भी पता नहीं था ये सब सुनकर ली को बहुत बुरा लगा वो निकल नहीं चाहती थी तो सब को छोड़कर अपने घर आ जाती है घर में उसकी मदर ने सब को स्टोरेज का सामार रखा था मदर ने कुछ न्यू क्रास स्टार्ट किया ली इसका मज़ाग उड़ाती है मदर कोई बात अच्छे नहीं लगती है रात में डिनर करते हो अग ली ने अपने पैरनस को बता दिया एक कुछ दिनों के लिए मैं यही रहने वाली हूँ पैरनस कहते है कि तुम 30 साल की हो तुम ऐसे कैसे घर पर रह सकती हो ली ने कहा कि मुझे सिर्फ कुछ टाइम चाहिए उसने जीस तरीके से अपने लाइफ को एक्सपेक्ट किया था उस तरीके से कुछ हुआ नहीं है अब तक उसे लाइफ में एक सही डारेक्शन मिली नहीं वो अपने लाइफ से ज़रा सैड है तो इसलिए थोड़ा टाइम निकालना चाहती है उसके वादर इस बात के लिए बहुत ही सपोर्टिव थे ली के साथ टाइम स्पेंट करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है अगली दिन ली अपने स्कूल के फ्रेंड टॉड से मिलने के लिए आई टॉड उसे देखकर बहुत ही खुश था टॉड आर्ड ग्यालरी में काम करता है तो उसने कितना भी ब्रेक लिया तो कोई भी फरण नहीं पड़ता उसने ली से पूछा कि तुम कितने दिनों के लिए यहाँ आई हुई हो ली गयती है इस सरा टाइम के लिए में यही रहूंगी टॉड ने उसके बॉइफ्रेंड के वारे में पूछा ली ने उसे सब कुछ सिच्वेशन बता दिये ली गयती कि अब तुम अपने सारे प्लांस कैंसर कर दो हमें मजे करने है हाई स्कूल में इनकी ग्रूप में और एक फ्रेंड थी जिसका नाम था मेल ली जाकर उसे मेल दिया अब वो असिस्टंट प्रिंसिवल बन गई थी तो उसे इस तरीके से देखना ये उसके लिए बहुत ही वियर था वो बिल्यू ने कर पाती कि मेल अब इतनी सुदर गई है क्योंकि हाई स्कूल में बहुत सारी अलग-अलग चीज़े V8 सीज़े क्या करती थी ली ने उसे पुचा कि आज कल चल क्या रहा है मेल गयती है मैं और मेरे हजबन प्रिंगनन्ट होने का ट्राय कर रहा है सिक्स मंच हो गे पर फिर भी अब तब कुछ भी नियूस ने आई इसी वज़े से आज कल वज़रा स्टेस रहती है ली ने उसे सिगरेट ओफर की वो पहले लेने रही थी पर बाद में उसने ले ली वो भी थोड़े से फिर से मजे करना चाहती थी स्कूल में उसे स्टिक रहना पड़ता है सब कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है पर आज उसे बहुत ही फ्री लगा साम में सारे फ्रेंड्स मिलकर डिनर के लिए आए ली से उन्होंने बुझा कि अब तुमारा प्लान क्या है ली कही दिक में फिर से लाइफगार्ड की जॉब करूंगी मेल ने कहा कि वो जॉब तुम है स्कूल में करती थी अब तुमें यह नहीं करना चाहिए ली वेसे भी ब्रेक पर है तो उसको कुछ भी जादा फरह नहीं परता यहाँ पर इस डिनर के वग मेल का हस्बंड भी था मेल का इस तरीके से इसके फ्रेंड से मिलना है उसे जादा अच्छा नहीं लगता तो ही जैसे हमें पता है कि लीग और टॉड ही इतने जादा रिस्पोंसिबल नहीं है वो किसी भी टाइम पर कुछ भी कर सकते है अगली दिन ली ने लाइफ गार्ड का जॉब ले लिया वो आपर एक हाई स्कूल के लड़के जो मिली जिसका नाम था लीडल जेसन जेसन यहाँ पूल के पास ही रहता था तो हमेशा वह यही पर आता रहता है ली जब सब बच्चों पर नजर रग रही थी तो कुछ बच्चे भागते भागते गए उसने कहा कि तुम यहाँ पर भाग नहीं सकते तो सब बच्चों ने एक आगस को गिला करकर उसे बहुत मारा उसे बहुत सारी गालिया भी दी ली इन बच्चों को बैंड कर देती है और इसके बाद खुद रोनने लग गई थी थोड़ी देर में जब जेसन वापस आया तो उसे पुछता है कि क्या हुआ ली ने कहा कि वो एक छोटा सा बच्चा है जो गैंस्टर की तरह भीह हुगाता है वो कहा वर रहता है मैंनों से स्विमिंग पूल से बैन कर दिया है जो भी हुआ था ये सारी चीज़ उसने जेसन को बता दी नेकसे में में मेल और उसके हस्बन को देखते है मेल आज राद ली और टॉड के साथ फिर से डीनर करने के लिए जाने वाली थी तो हस्बन कहता है कि जादा ड्रिंग मत करना मेल ने कहा कि इस से जादो कुछ फरक नहीं पड़ेगा पर फिर भी हस्बन के लिए मान जाती है आज एक शॉप के बार ली और टॉड को जेसन और उसके फ्रेंड्स मिले जेसन की फ्रेंड मैट ने कहा क्या आप हमें बीर दिलवानी के लिए हेल्प कर सकते हो टॉड ने कहा कि इसके बदले में हमें क्या मिलेगा हेल्प करने के बदले में टॉड को जॉइन चाहिए था ये बच्चे इसके लिए मान जाते है जब बाय करने के लिए रात में इससे पोचे तो उनके साथ मेल भी थी मेल ने इन बच्चों को देखा और वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि सारे बच्चे मेरे स्कूल में जाती है मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ मैं इस तरीके से चीज़े नहीं कर सकती है तोड गैदा कि ज़्यादा वरी मत करो तबी जेसन और उसके फ्रेंट्स ने कहा कि अब हम स्कूल में नहीं आने वाले है वो ड्रॉब लेकर एक न्यू सिटी में जाने वाले थे तोड ने कहा कि अब ये तुम्हारे स्टुडेंट नहीं है तुम ज़्यादा वरी मत करो पर फिर भी मैल इसे सपोर्ट नहीं कर सकती थी वो गाड़ी में ही रुकी मैल के साथ इन फ्रेंट्स में से एक फ्रेंट रुका हुआ था मैल उसे समझा दिया कि मेरा भी हाई स्कूल में जादा कॉंसेंट्रेशन नहीं होता था पर बाद में उसने बहुत अच्छे से स्टडी किया और अपनी लाइफ को अब उसने सुधार लिया है इस कनवर्सेशन से इस बच्चे को अच्छी डारेक्शन मिली और वो स्कूल से ड्रॉप नहीं करने वाला ली टॉर्ड और जेसन के फ्रेंड्स ये सब आगे गए फिर स्मोक करते है ली ने जेसन को समझाया कि तुम्हें इस तरीके से जाना नहीं चाहिए अपने हाई स्कूल एजुकेशन को यहाँ पर कंप्लीट करना चाहिए अगर तुमने नहीं किया तो लाइफ हार्ड हो सकती है जेसन कहता है कि टाउन बहुत ही घटिया है हर कोई उन्हें हेट करता है ली ने कहा कि यह जो एक्स्पिरियंस है यह तुमारे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है तुम्हें हर कोई सपोर्ट कर रहा है तुम स्कूल में जा सकते हो तुम्हें कोई काम नहीं है स्मोक करने के बाद ली और टॉट जब फिर से वापस आया तुम मेल रोने लग गी तो कहती है आज रात मुझे तुम लोगों के साथ मज़े करने थे वो ने अपनी सारी टेंशन बता दिया कि इस तरीके सो प्रेइनन्ट होने पा रही है इन्हें मेल के लिए बुरा लगा और घर आकर उसे रिलाइस करते है ड्रिंक्स वगरा करकर इन्होंने हैंग आउट किया और मेल को भी रात बहुत ही अच्छी लगी अगली दिन ली जब अपने काम पर आए तो जेसन का फ्रेंड मैट ही स्विमिंग पूल के पास ही स्वय हुआ था ली ने उसे पुझा कि क्या हुआ तो मैट ने कहा कि मेरी मदर ने मुझे घर से पहार निकाल दिया मेल को चुटी थी और घर पर बोर हो रहा था तो ली और टॉट के साथ हो हैंग आउट करती है इन्होंने लॉंग ट्राइव ली और बहुत मजी किया ये जब वापस आये तो जेसन और उसके फ्रेंड्स को स्केट बोर्ट करने के लिए पुलीस ने अरेजट किया था ली गे थी कि आप ये सब कर क्या रहे हो इस तरह के से आप इन्हें अरेजट नहीं कर सकते हैं वो एक रिपोर्टर थी तो इस वो जेसे पुलीस भी डर जाते हैं और वहाँ से चले के इसके बाद ये सब फिर से हेंग आउट करते हैं इसमें आज मेल का हजबन भी था ये सब जो भी स्मोक कर रहे थे इम मेल की हजबन को अच्छा नहीं लगता ली और जेसन बात करते हैं ली ने जेसन से का तुम्हारा फ्यूचर का प्लान क्या है जेसन को कुछ भी पता नहीं था तो ली उसे लिक्चर देने लग गई जेसन उसे कहता है तुमने सब कुछ प्लान करकर रखा था पर फिर भी तुम बहुत ही सैड हो ली इस पर कुछ भी बोल नहीं पाती गर पर आने के बाद मेल और उसके हस्वन के बीच में जगड़ा हो जाता है उसे लगता है मेल इस सिचुईशन को सिरेसली ले नहीं रही उसे खुद का ख्यार रखना चाहिए अगले दिन जब ली और जेसन ने पूल के पास हैंग आउट करे थे तो ली ने उस लीटल टाइगर को क्या हुआ था इसके बारे में जेसन को बताए जेसन कहता है तुम ने जो आर्टिकल लिखा वो लोग पढ़ेंगे और नेक्स टाइम शायद कोई ऐसा नहीं करेगा वो उसके पास आकर उसे हग कर लेता है थोड़ी देर में जिस छोटे बच्चे ने ली को सताय हुआ था वो उसके पास आकर उसे सौरी कहता है उसने बहुत ही रिक्विस्ट की तो ली ने फिर सो स्विंग पूल में आने के लिए अलॉग कर दिया वो ली से गयता है कि प्लीज जैसन को पतातो कि मैंने आपसे माफी मांग किया वो मुझे तंग ना करे इसका मतलब है जैसन ने उसे धमका कर यहाँ भेचा हुआ था ली को यह सब बात बहुत ही स्विट लगी रात में बारिश होने लगे तो जैसन भी ली के कार में बैट गया था यह दोनों एक दूसरे के करीब आने वाले थे ली को यह रेलाइज हुआ और वो वहाँ से दूर चली जाती है फिर रात में अपने फ्रेंज के साथ स्विंग फूल पर आये ली और जैसन ने एक दूसरे को ही देख रहे थे ली वाशरों आये तो जैसन उसके पास आ जाता है जैसन ने पुचा कि अगर हम दोनों के बीच में कुछ हुआ तो क्या फरक बढ़ता है सब कुछ ठीक हो जाएगा वो फिर उसे किस कर लेता है और यही पर यह दोनों इंटिमेट हो गए आज रात ली घर पर बहुत ही लेट आयी थी तो उसकी मदर उस पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि तुम इस घर को होटेल की तरह ठीट नहीं कर सकती तुमें कुछ रिस्पॉंसिबिलिटीज लेनी चाहिए मदर का कुछ काम था जो उसने फादर को दिया हुआ था पर फादर इसके बारे में भूल जाते है क्योंकि उन्हें ली के साथ टाइम स्पेंट करना है मदर इस बात से और भी जादा फ्रस्टेड़ होगे पर ली और फादर खुश थे क्योंकि आज उन्हें एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने के लिए मिला स्विंग पूल पर आने के बाद ली जेसन के बारे में ही सोच रही थी इसी मुवमेंट पर एक छोटा सा बच्चा स्विंग पूल में गिर कया और इसका ध्यान नहीं था बाद में उसे और जल्दी से बचा लेती है घराते वक ली ने फिर से जेसन को देखा ये दोने एक लिक के पास आए जेसन कहता है कि वर्माण बहुत ही प्यूटिफूल है वहाँ पर में फीच वेकर कैच करता था ये दोनों फिर से एक दूसरे को किस कर लेते है इसके बाद इनकी रिलेशनशिप कंटिनू हुई थी एक दिन ली ने जेसन से पूचा कि तुम कब जाने वाले हो जेसन कहता है कि एक दो विक में में निकल जाओंगा उसने कुछ पैसे सेव करकर रहे है उसके पास 400 डॉलर्स दे ली ने कहा कि इतने इनफ नहीं है तुम्हें एटलिस 1000 डॉलर्स चाहिए तुम थोड़े दिन यहीं पर रुख जा कुछ अगर और पैसे आ जाएंगे उसके बाद चले जाना ली नहीं चाहती थी कि जेसन इतनी जल्दी यहां से चला जाए एक रात पार्टी पर मेल ने ली से का तुम ऐसा कुछ भी मत करना जो तुमें रिक्रेट करना पड़े ली कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जेसन की फ्रेंड मैट को जल से जल इस ताउन से निकलना था टॉर ने कहा कि मैं भी पहले इस ताउन से निकलना चाहता था पर यहाँ पर वो स्टक है उसकी जौब है उसकी पैरेंट से आबर है यहाँ से जान नहीं सकता वो मैट को सहरा दे रहा था पर उसके बाद उसे हाथ लगाने लग गया मैट ने कहा कि मैं गे नहीं हूँ और वहाँ से चला जाता है गुस्य में जेसन के पास आया और कहा कि हमें कल के कल निकल जाना चाहिए जेसन कहता है कि मुझे और भी कुछ पैसे सेव करने जरा एक दो विक्स लग सकते है मैट बेजा रहे इस सब बातों से बहुत ही साड हो किया ली के घर पर उसके पैरेंस मिलकर एक रूम बनवा रहे थे यही दिखाने के लिए जेसन को ली लेकर आए ली की पैरेंस अपने हाथों से खुद बना रहे थे इसका मजाग ली ने उड़ाया यह सब बाते ली की मदर सुन लेती है और इस पर वो बहुत ज़ादा अपसेट हो गई उसने कहा कि तुम इस तरह के से वापस कैसे आ सकती हो बचपन से लेकर आज तक मैंने तुमारा ख्याल रखा है तुम जब अपने जॉब करने के लिए तो मैंने खुद की आइडेंटिटी क्रियेट करने की कोशिश की अब तुम जब वापस आ गई हो तो सब कुछ प्रॉब्लम क्रियेट करे रही हो तुमारे फादर तुमें कुछ भी नहीं बोलेंगे क्योग तुम कितने भी दिन यहाँ पर रहो उन्हें कुछ भी फरक नहीं पड़ता पर मदर को बढ़ता है ली एक छोटी बच्ची की तरह बहेव करती है यह मदर को अच्छा नहीं लगता उसनों इसे घर से बाहर निकाल दिया ली फिस जेसन की घर पर आके और यही पर अब वो रहने लग गई थी एक दुन उसे एवाड फंशन से एक मैसेज आता है उसने जो आर्टिकल लिखा था उसने उन्हें एवाड दिया है इसका प्राइस थाउजन डॉलर से है इसमें ये भी लिखा था कि आपने जनरलिजम छोड़ दिया ये सुनकर हमें बहुत ही बुरा लगा क्योंकि आप बहुत ही टैलेंटेड हो इसके बाद जेसन ली से मिलने के लिखा रहा है और जब एक किस कर रहे थे तो टॉड इन्हें देख लेता है मेल आजकल अपने लाइफ के साथ ज़्यादा सीरियस नहीं है तो ये बात उसके हजबन को सही नहीं लगी उसने मेल से पूशा क्या तुम सचुस में परिगनन्ट होना चाहती हो मेल ने कहा कि हाँ होना चाहती हो हजबन कहता है तो अभी क्या भी मेरे साथ इंटिमेट हो मेल ये नहीं चाहती थी तो इस पर इनका जगड़ा हो क्या सब कुछ बाते बताने के लिए टॉड के पास है बाते करते करते टॉड के मुझ से निकल जाता है कि लिए जेसन के साथ रह रही है इस बात से मेल बहुत ज़्यादा गुस्टा हो कि इनके ग्रूप में वो भी इन्वाल्ड है अगर किसी को इस बारे में पता चला तो उसकी जॉब भी चाह सकती है वो गुस्टे में ली के पास है जेसन भी वही पर था उसने जेसन से कहा तुम्हारे पैरंट्स के पास चल दिया उन्हें ये सब चीज़े पता होनी चाहिए वो ली पर वे बहुत ज़्यादा गुस्टा थी उसने कहा कि तुम मेरी लाइफ क्यों डिश्ट्रा करना चाहती हो मैं स्कूल में तुम्हारी जेसी थी पर बाद में मैंने मेरी लाइफ को एक अच्छी तरीके से डारिक्शन दी है तुमने मेरी पूरी लाइफ बरबात कर दी मेल इस सब चीज़े जेसन के फादर को बताने वाली थी पर जेसन ने कहा कि मैं स्कूल को बता दूँगा कि तुम हमसे ड्रग्स बाय कर रही थी मेल इस बात से और भी ज़्यादा गुस्टा हो गए एक दिन जब ली और जेसन जंगल में जाकर हैंग आउट कर रहे थे तो वहाँ पर उन्होंने मैट की डेड़ बाड़ी देखी उसने सुसाइड कर ली थी उसे इस ताउन से जेसन के साथ निकलना था पर जेसन ने उसे ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया इससे वज़े से उसने सुसाइड कर ली थी ये दोनों ही देखकर बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो जाते हैं जेसन रोने लग गया जेसन ने कहा उसके बड़े ब्रदर ने भी सुसाइड की थी अब और एक पूलिस ओफिसर जाकर फिर से उसे वही निज़ देगा उसे बहुत बुरा लग रहा था ली कहती है मैं बता कर आती हूँ ली भी बाहर आकर बहुत रोए क्योंकि उसने जेसन को रुखने के लिए कहा था वो मैट की मदर को जाकर बता दिया एक दुसरी का साहरा लेकर बहुत रोती है ली अब जेसन के घर से बाहर निकर दे वो एक राज स्विविंग पूल के पास होए और दुसरी रात अपनी मदर ने जो घर बनवाया था उसमें जाकर सोजाती है उसके घर से जाने के बाद उसकी कैट मिसिंग थी ये भी उसे मिल गई जेसन ने जब स्कूल को छोड़ दिया तम मेल उसके फादर से बात करती है उनने फिर से समझाने की कोशिश करती है जेसन को इस तरीगे से स्कूल से मत निकालिया जेसन के फादर ने खहा कि जेसन के लाइफ में अल्रेडी बहुत सारे प्रॉलम्स है यहाँ से दूर जाने का डिसीजन उसके लिए अच्छा होगा मेल ने ली और जेसन के बीच में जो भी हुआ इस सब के लिए और सौरी कहती है फादर कहते है लाइफ में इस तरीके से अजीब अलग अलग चीज़े होती रहती है हमें इस पर इतना ज़ादा सोचना नहीं चाहिए जेसन के फादर के जाने के बाद मेल को मनाने के लिए उसका हजबन आ गया उसे वो सौरी कहता है जिस तरीके से husband wife जगर थे और उसके बाद एक दूसरे को माफ कर देते हैं उसी तरीके से इन दोनों ने भी एक दूसरे को माफ कर दिया था मेल ने अपने school के board को सारी situation समझाई थी पर इसमें उन्हें नहीं लगता कि मेल का कोई भी fault है तो इस वज़े से उसे वो fire नहीं करते हैं ली घर पर आये और सारे सामान को ठीक से रख देती है अपने mother के लिए उसने website वेगरा बना कर रखी थी मदर को अच्छा लगा कि ली कुछ ना कुछ तो responsibility ले रही है ली अब घर में रह सकती थी मैट के funeral पर ली और मेल फिर से एक दूसरे से मिले ली ने मेल को sorry कहा और मेल उसे माफ कर देती है अब इसके बाद Jason के जाने का दिन आ गया था वो ली से मिलने के लिए लिए को अपने article के लिए जो thousand dollars का check मिला था यो जेसन को दे देती है उसने कहा कि तुम बहुत ही amazing हूँ कभी भी अपने आप पर doubt मत करना अच्छे से मेहनत करना और life में तुम success हो जाओगे इसके बाद ली भी अपनी city में फिर से वापस चली जाती है वो अपने काब में अच्छी थी पसे break up की वज़े से जरा break लेने के लिए वो यहाँ पर आई हुई थी तो फिर इसे वो load जाती है जेसन भी अपने town में जाकर सही तरिके से settle हो गया था और ली के New York के address पर वो later लिखता है इनकी relationship कैसी भी हो फिर भी एक दूसरे को life में आगे बढ़ने के लिए उन्होंने इंस्पार किया था इसे के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो से लगा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा यह बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया